Welcome back to my channel और मैं हूँ Lalita Manhas. आज हम बनाएँगे Badam ka Halwa, जो बनाने में बहुत ही आसान और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और पौष्टिक भी। तो चलिए बना लेते हैं ये healthy healthy सा Badam ka Halwa। मैंने लिए हैं एक कप बादाम, जिन्हें मैंने पाँच छः घंटे भिगो के रख दिया था। भिगोने के बाद देखिए इन्हें छीलना कितना आसान है। बस बादाम उठाइए, प्रेस करिए और बादाम छिल गया। इसी तरह से हम सारे बादाम छील लेंगे। और अगर आप अचानक बनाना का प्रोग्राम हो आपका कि अचानक सोचें कि हम हलवा बनाते हैं और बादाम भीगे नहीं है, तो आप इसे गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए बॉईल करें। जब गर्म पानी में डाल दें और थोड़ी देर में इसको इसी तरह से छील लें। अब हम इसे पीस लेंगे दूध डालकर। दूध हमने केवल उतना डालना है जिससे कि बादाम भीग जाएं और इसे फाइन पेस्ट बना लेना है। थोड़े बहुत हल्के से छोटे-छोटे से दाने दरदरे से होने चाहिए। तो चलिए पीस लेती हूँ मैं इसे। ये मैंने इसे पीस लिया है। पीसने के बाद देखिए बहुत अच्छा पेस्ट तैयार हुआ है। इसमें हल्के हल्के से दाने हैं जो बहुत ही सॉफ्ट से हैं और बहुत ही अच्छा पेस्ट तैयार हुआ है। अगर आपको लगे कि दूध कम है तो पीसते हुए आप थोड़ा सा दूध और डाल सकते हैं और इस तरह से पीस कर तैयार कर लीजिए। तो चलिए हम बना लेते हैं इससे हलवा। हलवा बनाने के लिए हम लेंगे एक कढ़ाई, जिसे मैंने लो फ्लेम पे रख दिया है और इसमें हम लगभग डेढ़ टेबलस्पून देसी घी डालेंगे। देसी घी थोड़ा सा गर्म हो जाए, पिघल जाए तो हम इसमें बादाम का पेस्ट डालेंगे। पेस्ट डालते ही हमें इसे एकदम से हिलाना है, नहीं तो हमारा पेस्ट जो है वो कढ़ाई में नीचे चिपक कर जल जाएगा। तो इसे लगातार इसी तरह से हिलाना है, बिल्कुल भी बिना हिलाए नहीं छोड़ना है, नहीं तो हमारा पेस्ट अगर जल गया तो हमारा हलवा अच्छा नहीं बनेगा और वो खराब हो जाएगा। पाँच से छह मिनट तक इस तरह से चलाते हुए हमने इसको भून लिया है। अब देखिए इसका जो लिक्विड कंटेंट यानी कि ये दूध था इसमें वो रिड्यूस हो गया है और हमारा पेस्ट थोड़ा थिक हो गया है। अब इसमें से खुशबू भी अच्छी आने लग गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे शुगर। एक कप बादाम थे हमारे पास और हम आधा कप ले रहे हैं इसमें शुगर। अगर आप शुगर ज़्यादा खाते हैं तो थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं और अगर आप मीठा कम खाते हैं तो थोड़ा सा कम कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। शुगर पिघलेगी और हमारा बादाम का पेस्ट जो है वो फिर से थोड़ा सा पतला हो जाएगा। अब हम इसमें डाल देंगे केसर। मैंने एक चुटकी भर केसर लेके दो से तीन टेबलस्पून गुनगुने दूध में भिगो के रख दिया था और अब इसमें अच्छा सा कलर आ गया है। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
आप चाहें तो यहाँ पे फ़ूड कलर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन मैं नहीं कर रही हूँ। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे लगातार चलाना बहुत ज़रूरी है और फ्लेम याद रखें, हमें लो पे ही रखना है। लो से मीडियम में कर सकते हैं आप। आप जब बनाएँगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको कितना फ्लेम चाहिए, उसके हिसाब से आप उसे एडजस्ट कर लीजिए। लेकिन हाई पे ना करिए, नहीं तो हमारा हलवा जो है वो जल जाएगा। अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो हम इसमें डाल देंगे हाफ़ टी स्पून इलायची का पाउडर, ग्रीन कार्डमम पाउडर। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और लगातार चलाना बहुत ज़रूरी है और फ्लेम का ध्यान भी रखना बहुत ज़रूरी है। सब चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँ तो हम इसमें एक टेबलस्पून देसी घी और डालेंगे। और अब इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे तब तक पकाएँगे जब तक कि सारा लिक्विड जो है वो रिड्यूस ना हो जाए और हमारे हलवा जो है वो कढ़ाई छोड़ दे और इसमें से घी सेपरेट हो जाए। तब तक हम इसे हिलाते हुए पकाएँगे। तो ये देखिए हमारा हलवा लगभग बन के तैयार है। इसने कढ़ाई छोड़ दी है और जो घी है वो सेपरेट हो गया। हमने घी काफ़ी कम डाला था तो घी अलग से दिखने लग गया है और कढ़ाई को बिल्कुल छोड़ दिया है। इसी तरह से करते हुए हमने हलवे को चलाते रहना है और इसे हम अब थोड़ी देर में निकाल लेंगे। तो चलिए हम इसे निकाल लेते हैं और कर लेते हैं सर्व। ये बहुत ही tasty बन के तैयार हुआ है और ये देखने में बिल्कुल जैसे मैंने एक वीडियो डाला था रवा बात का, बिल्कुल वैसा लग रहा है, लेकिन खाने में इसका टेस्ट बिल्कुल अलग होगा क्योंकि वो हमने रवा से बनाया था, यानी कि सूजी से, और ये बनाया है बादाम से। ये तो बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छा है। बच्चे अगर बादाम नहीं खाते हैं तो इस तरह से भी आप उन्हें दे सकते हैं और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। ये ये देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। आप चाहें तो इसको आ, कटे हुए ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़े से बादाम काट के डाल रही हूँ और ये लीजिए हमारा Badam Ka Halwa बनकर तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट बना है। आप भी इसे ट्राई करिए और जल्द ही मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, but don't forget to like, share and subscribe my channel.